आपको बताया कि पिछले कुछ दिनों से ओमप्रकाश राजभर उत्तर प्रदेश की राजनीति में सबसे ज्यादा चर्चित नाम है। इस वक्त आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में अगर सबसे ज्यादा मीडिया में हाईलाइट रहने वाला किसी नेता का नाम अगर लिया जाए तो ओमप्रकाश राजभर ही वो होंगे। ओमप्रकाश राजभर हर दिन अपने बयानों की वजह से और समाजवादी पार्टी के ऊपर निशाना साधने और गठबंधन को लेकर जो सब, सभी कुछ चला था उस लेको लेकर काफ़ी ज़्यादा चर्चों में रहे थे। उसके बाद आपको बता दें कि अखिलेश यादव ने ओमप्रकाश राजभर को अपनी पार्टी के साथ, समाजवादी पार्टी के साथ जो गठबंधन था उससे बाहर निकाल दिया। और आपको बता दें कि ओमप्रकाश राजभर ने समाजवादी पार्टी से रिश्ता खत्म होने के बाद यह दावा किया था कि वो बहुजन समाज पार्टी के साथ जा सकते हैं, बीएसपी जिंदाबाद के भी आपको बता दें कि उन्होंने इसका था। लेकिन उसी दिन से मेरे मन में यह शंका जरूर थी कि बीएसपी का और ओमप्रकाश राजभर का गठबंधन होना नामुमकिन के बराबर है। बहन जी का रिकॉर्ड देखे, यानी बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी का खुद का रिकॉर्ड देखे तो उस हिसाब से कहीं भी नजर नहीं आता कि बहन जी ओमप्रकाश राजभर को कभी भी गठबंधन में साथ ले सकती है, किसी भी तरीके से नजर नहीं आता है। लेकिन फिर भी आपको बता दें कि राजनीति में कब क्या हो जाए कुछ कहा नहीं जा सकता है। ऐसी बीच आपको बता दें कि सबसे बड़ी बात यह रही कि ओमप्रकाश राजभर ने कहा कि बहन जी के साथ हम जा रहे हैं, लेकिन आपको बता दें कि बहन जी के साथ जाने की संभावनाएं वहां खत्म हो जाती है जहां इस बात को देखा जाए कि बहुजन समाज पार्टी से जो नेता निकल कर गए हैं या उन्होंने चाहे अपनी अलग पार्टी बना ली हो चाहे और हो गए, उनसे बहन जी कभी भी वापस रिश्ता नहीं जोड़ती है। उन्हें वापस पार्टी में लेने से भी आपको बता दें कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा समस्याएं होती है। वरना आपको बता दें कि कई सारे नेता है जो बीएसपी छोड़कर जा चुके हैं, वो वापस पार्टी में चाहते हैं वापसी, लेकिन आपको बता दें कि वो बहुत मुश्किल हो जाता है। इसी वजह से ओमप्रकाश राजभर भी कभी बहुजन समाज पार्टी के ही सदस्यों में से रहे थे। तो ऐसे में आपको बता दें कि उनका और बहन जी उनको साथ में लेने की संभावनाएं बिल्कुल वो हो जाती है। वहीं आपको बता दें कि आकाश आनंद के द्वारा एक किया गया ट्वीट, हालांकि उन्होंने किसके बारे में किया था ये नाम कहीं भी नहीं लिखा था, लेकिन राजनीतिक गलियारों में ये चर्चा है कि वो ओमप्रकाश राजभर को संकेतों के अंदर ये इशारा किया गया था कि आपके द्वारा जो अनर्गल बयानबाजी की जा रही है वो बिल्कुल सही नहीं है और आपके साथ हमारा कोई भी तालमेल नहीं है। तो ओमप्रकाश राजभर आपको बता दें कि अब बीजेपी के साथ या किसी अन्य के साथ जाता है ये देखना दिलचस्प होगा, लेकिन बीएसपी की तरफ से उनका प्रस्ताव ही नजर आ रहा है।